हे गोविंद। हे गोपाः अब तो जीवन हारे नीर पीवन हे तु गयो सिंधु के किनारे सिंधु बीच बसत ग्राः चरन धरे पचारे हे गोविंद। हे गोपाः हे गोविंद। हे गोपाः हे दयानु प्यारे हे गोविंद। हे गोपाः हे दयानु प्यारे हे गोविंद। हे गोपाः हे दयानु प्यारे हे गोविंद। हे गोविंद। मैं तो अपने परिवार के सहित। जल्पी ने आया था। लेकिन इसने मेरा पाउं पगड़ लिया। और ये मुझे यहां से निकलने नहीं दे रहा है। किरिपा करो गोविंद। मेरी रक्षा करो मेरे प्राण बचालो। किरिपा कर दो। सूर कहे स्याम सुनो सुर कहे स्याम सुनो सरन है तुम्हारे और ये पंति सब बोलेंगे। अब कि बेर पार करो। कोई भी मौन नहीं रहेगा। ये तो बोलो मानव जीवन कल्योगों में मिल गया है। चांस अच्छा है और जो इस मौके को गमा दे उससे मुर्ख कोई नहीं। और कहते हैं जो मौके पे चोगा मारे सबसे बड़ा स्टार्क लाड़ी है। है या नहीं बोलो मौके पे चोगा मारो और ये मौका अच्छा है। लेकिन पाप जादा नहीं अभी। अभी हम धर्म में बैटे हैं बागवत में बैटे हैं। हरी भजन कर रहे हैं सब जानते हैं। लेकिन आने बाला कली को बड़ा खतरनाक होगा। इसलिए मौका अच्छा है। आब की बेर पार करो नंद की दुलारे आब की बार हमारी रक्षा कर लो कैसे भी हमारी रक्षा करो हमारे अपराद मन देखो हमारे पाप मन देखो अब की बार हमें पार कर दो। एग बार सब बोलेंगे तरा हिमाम तरा हिमाम तरा हिमाम तरा हिमाम एगो बिंद हम तुमारे हैं बुरे हैं जैसे हैं एगो बिंद हम तुमारे ही हैं और तुम हमारे हो मेरे प्यारे अब की बार हमको पार कर दो। ए गुविन्द ए गुपार ए गुविन्द ए गुपार ए दयानु प्यारे ए दयानु प्यारे जैसे ही गजराज ने गुविन्द को पुकारा तो क्या हुआ जानते हो द्वारिका में सप्दयो सुर्भयो भारे संख चक्र गदा पद्म संख चक्र गदा पद्म संख ले बदा दे ए गुविन्द ए गुपार ए गुविन्द ए गुपार ए दयानु प्यार ए गुविन्द ए गुपार ए गुविन्द ए गुपार आपर्मजीवान आए